hello students, आज मैं Central Coalfields Limited Darbhanga house Ranchi के अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसमें अधिसूचना दिया है, अप्रेंटिसशिप एक्ट एनएपीएस के तहत एक वर्ष के ट्रेड अप्रेंटिसशिप प्रशिक्षण हेतु अभ्यर्थियों से आवेदन आमंत्रित करता है, जिसमें नंबर एक फीटर 425 सीट है, वेल्डर 80 सीट है, electrician 630 seat, machinist repair and maintenance of heavy vehicle 175 seat, computer operator and programming assistant 50 seat, information and communication technology system maintenance 25 seat, machinist 50 seat, turner 50 seat, medical laboratory technician radiology 15 seat, medical laboratory technician pathology 15 seat, secretarial assistant 50 seat, total पंद्रह सौ पैंसठ सीट है। इन सभी में देखिए टेंथ पास एंड आईटीआई के संबंधित ट्रेड में एनसीवीटी या एससीवीटी से रिकॉग्नाइज्ड आईटीआई या इंस्टीट्यूट से पास होना चाहिए और minimum age 18 years and minimum maximum 30 years as on 5 अक्टूबर 2020 और रिलैक्स्ड यानी छूट पाँच साल का एससी और एसटी के लिए और तीन साल ओबीसी के लिए है। अब देखिए इस अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए 5 अक्टूबर दो हज़ार बीस रखा गया है और स्टाइपेंड इसमें सात हज़ार रुपया प्रति महीना है। इसमें अनिवार्य योग्यता है 5 अक्टूबर 2020 तक 18 वर्ष से कम और 35 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। और नंबर टू, अभ्यर्थियों को कम से कम दसवीं कक्षा उत्तीर्ण तथा संबंधित ट्रेड में इलेक्ट्रिशियन, फीटर, वेल्डर इत्यादि ट्रेड से एनसीवीटी या एससीवीटी से मान्यता प्राप्त आईटीआई से उत्तीर्ण किया हुआ होना चाहिए। और इसमें नोट दिया है कि निम्नलिखित अभ्यर्थियों को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। नंबर एक, यदि परियोजना में प्रभावित हुआ है, प्रोजेक्ट अफेक्टेड पीपल है, तो उसे नंबर बी एम्प्लॉई वार्ड है। नंबर थ्री, झारखंड के किसी भी आईटीआई से उत्तीर्ण किया हुआ हो तो इन सभी छात्रों को प्राथमिकता दी जाएगी। देखिए आवेदन प्रक्रिया है, आधिकारिक वेबसाइट H T T P dot slash apprenticeship India dot O R G पर इसको चेक करें। और नंबर टू, वेबसाइट पर रजिस्टर टैब पर क्लिक करके अप्रेंटिस पंजीकरण करें। ऑनलाइन पंजीकरण के बाद आवेदक को उसके मेल आईडी पर एक स्वचालित मेल से पंजीकरण संख्या प्राप्त होगी। नंबर थ्री, ऑनलाइन पंजीकरण के बाद ये जो लिखा गया है इसमें किसी एक में या सभी में आप अप्लाई कर सकते हैं।
इसमें नोट दिया गया है पाँच नौ दो हज़ार बीस को अप्रेंटिसशिप के portal H T T P dot slash apprenticeship India dot O R G पर अप्रेंटिस प्रशिक्षण के लिए अभ्यर्थियों से आवेदन करने हेतु सीसीएल द्वारा विभिन्न ट्रेड के लिए वैकेंसी अपलोड किया जाएगा, किया गया है। देखिए ये दिया गया है चयन प्रक्रिया, इसमें चयन प्रक्रिया रखा गया है कि इसमें 5 अक्टूबर 2020 तक अप्रेंटिसशिप पोर्टल में अप्लाई करना है और इसमें नंबर टू प्रशिक्षण के लिए योग्यता मेरिट के आधार पर आईटीआई से संबंधित ट्रेड में मार्क्स के अनुसार किया जाएगा और झारखंड के संबंधित आईटीआई से पास वाले को प्राथमिकता दी जाएगी और अभ्यर्थियों को केंद्र सरकार का आरक्षण नीति के अनुसार आरक्षण दिया जाएगा। नियम तथा शर्त इसमें दिया गया है कि इसमें कोई, इसमें चिकित्सीय जांच के लिए या सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन के लिए जाने के लिए कोई टीएडीए नहीं दिया जाएगा। तो अतः ये वीडियो यहीं समाप्त हो रही है। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो इसे लाइक तथा शेयर करें और मैं इसे अपने नोटिफिकेशन में इसका लिंक दे रहा हूं और मेरा चैनल ITI icon को आप लोग लाइक तथा शेयर करें और अभी तक यदि आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा चैनल ITI icon को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।